वेलकम गाइज, तो आप देख रहे हैं techjosh1। गाइज अगर आपके सिस्टम में wifi network कनेक्टेड है और उसका आपको password नहीं मालूम है तो उस password को हम लोग कैसे निकालेंगे, तो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं back to back two method password को निकालने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले मेथड की ओर, जिसमें हम लोग सीखेंगे विंडो बटन प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको जाना है कंट्रोल पैनल, CON जैसे हमने लिखा यहाँ पे कंट्रोल पैनल आपका शो होने लगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है network and internet. Network and internet पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर। इस पे अगर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको शो होगा जो आपका नेटवर्क कनेक्टेड है। जैसे मेरा नेटवर्क ये कनेक्टेड है बंटी ए तैतीस, तो ये मेरा शो हो रहा है यहाँ पे। साथ में नीचे मेरा शो हो रहा है प्राइवेट नेटवर्क। अगर आपके सिस्टम में प्राइवेट नहीं शो हो रहा है तो कैसे हम प्राइवेट करते हैं वो भी हम बात करेंगे उस पर भी। उसके बाद यहाँ पे आना है एक्सेस टाइप पे और यहाँ पे आपको कनेक्शन दिख रहा होगा wifi बंटी ए तैतीस, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका एक पॉपअप शो होगा और यहाँ पे चले जाना है वायरलेस प्रॉपर्टी। इस पे अगर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप जाएंगे सिक्योरिटी। सिक्योरिटी पर जाने के बाद यहाँ पे network security key आपको शो हो रहा होगा। इसको शो कराने के लिए आप इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके नेटवर्क का password क्या है वो आप यहाँ पे जान सकते हैं। ये हो गया आपका पहला मेथड। अब हल्का सा आपको बात कर लेते हैं ये पर कि प्राइवेट नेटवर्क को हम लोग कैसे करते हैं, पब्लिक से हम लोग प्राइवेट कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए एकदम सिंपल सा लॉजिक हम बता रहे हैं कि अपने यहाँ पे wifi पे क्लिक कर देना है। इस पे राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आना है go to setting. Go to setting में आने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा, देख सकते हैं बंटी ए तैतीस प्रॉपर्टी। इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नेटवर्क प्रोफाइल टाइप में आपको शो हो रहा होगा private network, public network, private network. तो ये इसमें से आपको प्राइवेट नेटवर्क पे क्लिक कर देना है और ये आपका नेटवर्क प्राइवेट हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले मेथड की ओर, सेकेंड मेथड की ओर, जिसमें हम लोग सीखेंगे सीएमडी कमांड मेथड, जिसको हम लोग विंडो प्लस आर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सीएमडी लिखना है। सीएमडी लिखने के बाद जैसे ही इंटर करेंगे यहाँ पे एक विंडो आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है नेट, यहाँ पे आपको लिखना है नेट एस एच, उसके बाद स्पेस देना है और लिखना है डब्ल्यू लैन, उसके बाद यहाँ पे शो, उसके बाद यहाँ पे लिखना है प्रोफाइल। प्रोफाइल लिखने के बाद जैसे ही आप यहाँ पे इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपका शो होगा यूजर प्रोफाइल जो, जो से आपका सिस्टम कनेक्टेड था। तो इसमें से आपको जो सा प्रोफाइल का आपको क्या चाहिए, password चाहिए। जैसे मेरा, मेरे को ये इसका चाहिए password बंटी ए तैतीस का, तो इसका password निकालने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे फिर से net S H space W LAN, उसके बाद फिर से स्पेस, उसके बाद लिखना है सो, उसके बाद यहाँ पे लिखना है प्रो फ़ाइल, उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है स्पेस देके नेम, उसके बाद इक्वल टू लगा के डबल कोट में लिखना है आपका प्रोफ़ाइल का नाम। तो मेरा क्या है बंटी ए तैतीस, तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं बंटी ए तैतीस, उसके बाद डबल कोट को बंद करना है, डबल कोट लगा के ही लिखना है प्रोफ़ाइल का नाम। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है स्पेस देके की इक्वल टू क्लियर, ठीक है। लिखने के बाद आप जैसे ही इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका नेटवर्क की यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो आप यहाँ से भी पता लगा सकते हैं कि इससे हम कैसे नेटवर्क की को हम लोग निकाल सकते हैं, यानी कि wifi password को हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पे techjosh1 पे।